सरुकार कानपुर में आने वाला है रमजान का पाक महीना इंतजामों को लेकर पुले सराट आगरा में यूपी बोर्ट की परिक्षाओं का मुल्यानकन शुरू कड़ी सुरक्ष्षा के बीचों का मुल्यांक नमस्कार मैं हूँ मुसकान अजमानी और आप देख रहे है प्राइम ट्रीवी खबर अलीगर से है जहां विद्यूत कर्मचारी सायूक्त स्तंखर समीति के बैनर तले अलीगर के हर्दुआ गंज तापिया पर योजना के बाहर विद्यूत कर्मियों ने धर्ण प्रदर्शन किया और आप चार अलग अलग तस्वीरों भी देख सकते हैं जिसमें विद्युत कर्मचारियों द्वारा धर्णा प्रदर्शन क्या गया है पहला सुल्तान पूर दूसरी कुशी नगर तीसरी गाजीपुर और चौती हर्दोई की तस्वीरे भी इस वक्त आप प्राइम टीवी के टेलिवीजिन स्क्रीन पर देख सकते हैं जहां पर विद्योत कर्मचारियों द्वारा धर्णा प्रہदर्शन लगातार जारी अब विद्योत कर्मचारियों के हर्ताल के दृष्टिरीगात सबी जन्फदों में विद्योत पूरती विवस्था को सुचार रूप से बनाए रखने के लिए जुलादिकारियों द्वारा निर्देश भी दिया गया साथ विद्यो तुपकेंद्रों का निरीक्षण भी किया गया है तो आप ये चार अलग अलग तस्वीरे देख सकते हैं जोहां सुल्तान पुर कुशिनगर गाजी पुर और हर दोई में विद्योत कर्म पुर्च्वारियों के हर्ता लगातार जारी है। कि अनौन में नहीं लाया है। कि मुकद्मा जब हम आताल पर राटेंगे और इस तरह की जो पिरिया कला भी के दोरा किये जा रहे हैं ये पदर्शित का रता है कि वह कमजोर हो रहा है और हम मजबूत हो रहे हमारे सर्कार से कोई मांग नहीं हमारे संदुतों को लागू कर सब्सक्राइब कर लिया तो उसे लागू करने मुदू क्या देखते हैं ये हमारे उर्जा विवाग के पूरे उत्ताप्र इसमें प्रोटेस्ट चला है आज ये जो प्रोटेस्ट है पिछले दो दिन से हम लोग कार बशकार पर थे और रात सोले तारीकी दस वाजे से हम लोग सांकेतिक हरताल पर हैं इन मांगों को जो 14 मांग हैं जिन पर समझाता हुआ उसके पालन कराने के लिए हम लोगों का ये आंदोलन सुरू हुआ है कल तक निरंतर हमारा संगत समती प्रयास करती रही कि हम लोगों को कोई आस्वासन मिले ल हुए और के वाल ये रहा कि हम को थोड़ा समय दीजिए और हम लोगों को गुम्रा करने का प्रयास किया गया पूरे प्रदेश की भात यहां भी विद्दुद कर्मी 72 घंटे की सांकेतिक हरताल पर हैं उसके दरस्तिकर जो महात्मुर प्रतिश्ठान है जैसे यहां पर सब्सक्राइब करने के लिए जो हमारे कर्मी है वो मुटैनात है और हमारा जो कासिमपूर पावर हाउस है वो पूंच हमता के साथ चल रहा है तो अभी तक इस्तियां नियंत्रित हैं कर्मचारियों से भी अपील की गई है कि वो कोई ऐसी बाधा उत्पन्दना करें जिससे जाने जीवन में कोई असंतोस पैदा हो वर्तमान में जो विद्यूत करमचारियों की हड़ताल चल रही है उसको देखते हुए पिछले दो तीन दिन से हम लोगों ने कई मीटिंग करी है हमारे जो विद्यूत के करमचारी हैं उनसे समवाद भी स्टैब्रिश किया है लोग प्रोटेक्शन कर सके कुछ सविदा करमचारियों की सूची हम लोगों ने बनाई है जिन से हम लोग इस समय काम ले रहे हैं और बागियों को भी मोटिवेट कर रहे हैं कि वो काम पर आएं और अपना कारे जो हैं करें बुलंड शहर की राजे बाबु पार्गपर गिरधारी नगर निवास से यूवक के गुमशुदा हो जाने पर दरजुनों लोगों ने प्रदर्शन किया साथ ही राजे बाबु पार्ग से गुमशुदा यूवक की तराश के लिए एस सेस्पी को शिकायती पत्र देने के लिए परिजन पहुचे परिजनों ने गुमशुदा युवक के हत्या की आश्रंका जिताई है बता दे कि युवक अपने दो साथियों के साथ कुड़ा कच्रा उठाने गया था तब से वो वापस घर नहीं लोटा जबकि गुमशुदा युवक के दोनों साथी उससे दिन घ कामला बुलंच शहर नगर श्यत्रस्थित गिर्धारी नगर का बताया जा रहा है यूपी के राज्य सूचना आयूगत सुभाज शंद सिंग श्रावस्ती पहुचे जहां लोग निर्मार विभाग के निरीक्षन भवन में डियम नेहा प्रकाश, पुले सदीक्षक जन्पच रावस्ती और बहराईच के 57 मामलों की सुनवाई हुई जिसमें 50 मामलों का मौके पर ही निस्तारण भी किया गया प्रावकार की कालब उन दर्ने का भागी हुटा है तो उसने पची सजाय का जोगवना अर्तगर्ण और प्रत्यूर्ण पर्रुष्टिका भी प्रावधान है ऐसे बहुच सारे अलगा लिए तैसे आज जरू प्रभूधिये लगों में परणों करने लगा है उसे जन सुश प्रावधिये लगा लगा है तो पीडिपी चीफ महबूबा मुफ्ती ने पुंच के नवगरह मंदिर में शिवलिंग पर जराविशे किया था वही समामने को लेकर कई मुसलिम संस्था उनके विरोध में आ गई है अलिगर में भी थियोलोजी विभाग के पूर्वर चेर् और मुसलिम धरम गरू प्रोफेसर मुफ्तिस जाहिद अलिग खान ने कहा की खुदा के अलावा जो किसी और की अबादत करता है या पूजा करता है वो association में खारिज है शिवलिंग पर जल्द चढ़ाना पूजा होती है जो पूजा करेगा वो इसलाम से खारिज होगा उन अबादत के अलावा ना मूरती पूजा की अजास्त देता है ना कबर को खुदा की तरह शरीक मान कर उसकी अबादत करने की अजास्त देता है ना शिवलिंग की अजास्त देता है ना शिवलिंग को जल चड़ाने की अजास्त देता है इसी तरह से तुलसी की अबादत करना भ उनकी साथ सीता जी या खाली राम चंदर जी या किरशन जी और उनके साथ वो तो अगर इन में से किसी एक की पूजा करे या अबादत करे और वो शिवलिंग जल चड़ा के अबादत करे यूपी खादी एवं ग्रामो द्योग बोर द्वारा शाजहापूर के खिरनी बाग स्थित खेल मैदान में तीन दिवसीय प्रदर्शनी का आयोजन क्या गया और इस आयोजन कश्रुबारंब यूपी के वित्तमंत्रे सुरेश कुमार खना द्वारा क्या गया इस दोरान उन्होंने प्रदर्शनी में लगे तमाम प्रकार के स्टॉलों को देखा और साथ उन्होंने लाबार्थियों को प्रमाण पत्र देकर बिजली से चलने वाले चाक और दोना पत्तल बनाने वाली मशीनों को वित्रित किया जिसे पकर लाबार्थियों के चेहरे ख प्रदर्शनी लगाई गई है उसमें छे जनपदों के विवसाई लोग यहां पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं और खास्तोर से मुझे खुशी है कि माटी कला बोर्ट के द्वारा अभी तक जो चीजें प्रजापती समाज के लोग हाथ से करते थे जो हाथ की कारीगरी करते थ और कम से कम शक्ती लगे और ज्यादा से ज्यादा उनका आउटपूट हो इसने ये मशीने बितनित की जा रही हैं चाक बरतन बनाने के लिए दिया बनाने की मशीन और पत्तल बनाने की मशीन इससे लोगों में एकात मिश्वास पैदा होगा उनकी आई भी बढ़ेगी और से यह सोलर चर्खा भी आज आपके सामने प्रदर्शित क्या जा रहा है अभी तक हाँ से चला जाता था अब यह सोलर चला जा जा रहे हैं वहीं यूपी बोर्ट परिक्षाव का मुल्यांकन शुरू हो गया है और पाच मुल्यांकन केंदर ताजनगरी आगरा में बनाई गए हैं बता दे कि प्रतेक मुल्यांकन केंदर पर सीसी टीवी कैमरे लगाई गया है और जो भी अध्यापक कॉपियों की जाच कर रहे हैं वो कोई भी इलेक्ट्रोनिक डिवाइस जैसे मुबाइल फोन डिजिटल वाच या कुछ भी अंदर नहीं ले जा सकेंगे इस मुल्यांकन केंदर पर स्ट्रेटिक मजिस्ट्रेट की ड्यूटी लगाई गई है और मुल्यांकन केंदर के बाहर सिविल ड्रस में पुलिस कर्मियों की ड्यूटी भी लगाई गई है इसके साथ ही मुल्यांकन केंदर के सौ मीटर के दायरे में धारा 144 भी लागू की ग गई है जैसे मोबाइल नहीं लाना है उसके लिए अलग से रूम बनाए गया है बाकी सेटिंग प्लान बैचना कैसे है पूरी विवस्ता कर ली गई है और हमारे जलादिकारी द्वारा इस्ट्रटिक मेरिस्ट्रेट भी नुख्ट किये गए है पारदर्सी मुल्यांकन के इस तरह ब्वस्ता कि है कि हम सिच्छपू पर निगरानी भी रख रहे हैं कि वो पूरी तरह से इमांदारी से और समय देती हुए कापियों का मुल्यांकन के रहे हैं आगरा में यूपी वोट की परिक्चाओ का मुल्यांकन सुरू हो गया है वहीं आपको बता दें मुल्याकन केंद्र बनाए गए हैं वहीं मुल्याकन केंद्रों पर मज्स्टेट की डूटी भी रहेगी मुल्याकन केंद्र के बहर भी इस में पुलिस की तैनाती रहेगी आपको बता दें जो behö आद्यापक हैं जो कॉप्या चैक करेंगे वहां पर कोई बी इल ground क्रांपार मोबाइल वाच सहित किसी को ले जाने की अनुमती नहीं दी गई है वहीं मुल्याकन केंदर के बाहर जो 100 मीटर का दाइरा है वहाँ पर 11144 भी लगाई गई है अपने सहीयोगी उमर के साथ जीशान अमत प्राइम टीवी आगरा उत्तर प्रदेश के अमरोहा नगरपालिका परिशत के अधिशास्य अधिकारी डॉक्टर ब्रजेश कुमार को डीम बी के तरपाठी ने उनके बहतर कारी के चलते बच्रायों नगरपालिका के अधिशास्य अधिकारी का अतरिक्त चार्ज भी सौब दिया है वह इस दोरान मीडिया से बातचीत करते हुए डॉक्टर ब्रजेश कुमार ने बताया कि डियम बाकेतर पार्थी के द्वारा उनको एक और जिम्मदारी दी गई है अमरोहा नगरपालिका के साथ साथ बचना ही में नगरपालिका शेतर का चहमुखी विकास कराना उनकी प्रा यह उसके बाद मेरा वहां पर अस्थाई रोच्छे जो आसासितिगारी के दूब मेरे वाराथ पत्वाथ गहर किया गया है जैसा कि अपनी बहुत सारी प्राथमिक्ता है जिसमें सहर के सचता है अच्छता के साथ साथ वहां के फट्ड़कों की मरम्मत वहां के लाइट वे प्रियाग राज के हंडिया तैसील के वारी गाओं में जल जीवन मिशन के तहत ग्रामीडों को जागरु किया गया इस मौके पर मारती चौहान अनुराग स्वाही देवी दीपिका सिंग साइथ दरजनों की संख्या मिलो गुपस्तित रहे इस दौरान महिलाओं ने एक कहा कि जल जीवन ही सबसे बड़ी पूजी है जल जीवन मिशन कॉडिनेटर कुसम सिंग ने कहा कि जल है तो कल है जल के बिना जीवन अधूरा है खबर कानपूर से है जहां रमजान के महीने को देखते हुए शहर काजी मुहमद साकी बदीब मिसुबाही ने पुलिस कमिशनर से मुलाकात की जिसको लेकर उन्होंने बताया कि रमजान के महीने में मुसलिम समुदाय को कोई परेशानी ना हो जिसको लेकर पुलिस कमिशनर से मुलकात की गई है उनका क्याना था कि पुलिस कमिश्णर ने आश्वासन दिया है कि जो भी समस्या होगी उसे दूर किया जौएगा आज हम लोग कमिश्णर साब के पास तमदान मुबारक के मौके पर यानि के दमदान का महीना शुरू हो रहा है इस मौके पर हम जापन देने आये थे हमने बहुत सारी बाते रखी सफाई के तालुक से और बिजली के तालुक से और मसाजिदों के बाहर जो और जा तीगर जो पुरी रहती हैं सब चीजों के तालुक से सफाई सुसराई के तालुक से हम सारी चीज़े हमने बात करी है उन्होंने हमसे कहा है कि कहीं भी अगर कोई दिक्कत आती है तो आप हमसे राप्ता कर देंगे और जो तेवार अच्छी खावर अलीगर से है जो हां स्कूल के अध्यापक को बच्चे से फीस मांगना महंगा पड़ गया बच्चे के पिता ने अपने बेटे के साथ मिलकर अध्यापक की जम कर पिटाई कर दी इस दोरान अध्यापक गंफीर रूप से घायल हो गया वही हमले में प्रयोग की जान खावर हर्दोई से है जो हां सांडी इलाके में चुक्की के कार खाने में आग लगाने का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें उची उची लप्टे उट रही है और ग्रामीडों के चीक पुकार की भी आवाजे साफ तोर पर सुनाई दी आग लगने से कार खाने में रखा सारा सामान जलका राक हो गया जिसके बाद पीडित की मा और भाई ने इसका विरोध किया तो दबंगो ने लाठी डंडों से उन पर भी हमला कर दिया जिसमें मा और भाई दोनों ही गंभीर रूप से घाय लो गए जिनको इलाज के लिए दूसरे गोपी इन दोनों पच्चों में बिवाद हुआ था अपस में मारपीट भी हुई है और दोनों पच्चों का आरोफ है कि एक दूसरे के शपर में लोगों ने हमारे आग लगा दिया जिसमें असोब कुमार का यह कहना है कि मेरा पाले से रखा ताव जल गया और गो खबर हर दोई से है जोहाँ पिहानी कजबे में पोलिस पिकेट की चौकसी के बी चोरी की घटना सामने आई चोरों ने अंग्रेजी शुराब और बियर शॉप में लाखों की चोरी को अंजाम दिया इतना ही नहीं शातिर चोरों ने बैट कर बड़े आराम से आपस में जाम चलकाए और फिर लाखों की नगदी लेकर फराद हो गए वैसे मामले की सूचना पोलिस को मिलते ही पोलिस अब मामले की जाच परताल में जुड़ गई है बीयर और अंग्रेजी शराब की लुकान है उसमें चोरी की नक्टा प्रकास में आई है जिसमें यह जानकारी किया गया है कि उसमें कुछ करिक तीन पेटी बीयर और आठ दस बोतलें उसकी अंग्रेजी शराब की चोरी हुई है कुछ पैसे भी उसमें से गया है तो अभी इसमें वादी से बात नहीं हो पाई है आवेदा कभी आके जो लिखी तरीर देंगे उसके आधार पे आवसे विदी कारवाई की जाए अलिगर में कुतवाली सिविल लाइन शेतर में जंक्शन पर उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब एक शराबी युवक ने नशे में धूतोकर प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर राजधानी एक्स्प्रेस ट्रेन के सामने खुद खुशी करने के लिए वो रेलवे ट्रैक से नीचे उतर गया जिसके बाद आत्मत्या करने के लिए खड़े युवक को देख रेलवे पुलिस का जवान दौरता हुआ मौके पर पहुचा और रेलवे ट्रैक पर आत्मत्या करने के लिए खड़े युवक को पकड़कर रेलवे ट्रैक से हटाते हुए प्लेटफॉर्म क उपढ़ ले आया तो वही ये पूरी घटना रेलवे स्टेशन पर लगे सीसी टीवी कैमरे में क्याध हो गई खबर फरीदाबाद से है जोहाँ साइबर थाना बलबगड की टीम ने यमुना आवास योजना के तहट सस्ते दाम पर प्लॉट दिलाने के नाम पर 690 लोगों के साथ साइबर ठगी की वारदात को अंजाम देकर 3 करोर से जादा की ठगी करने वाले गिरों के 3 सदस्यों को गि पुलस ने गिरफतार आरोपियों के कबजे से एक लैप्टॉप चार मोबाइल के साथ 94,000 रुपए की नगती भी बरामत की है और आरोपियों पर कारवाई करते हुए अब उन्हें गिरफतार कर लिया गया है जी हमारे पास सिप्टेंबर में एक कम्टेंड प्राप थुई थी कि एक वेबसाइट पर उन्होंने रेजिस्टर किया है यमना आवास यूजना के तहट जो यूपी गवर्मेंट की एक स्कीम है जिसमें सेक्टर 27, सेक्टर 26 और सेक्टर 22 दी के प्लोट्स कटे थे वो एक्ट्यूल स्कीम थी जिसको कॉपी करके उन्होंने एक फेक वेबसाइट बनाई और उस पे रेजिस्टरेशन करवाया लोगों से और अलग-अलग प्लोट के साइज के हिसाब से अलग-अलग पैसे सबसे लिए फिर कुछ टाइम बात जब जो उन्होंने लगकी ड्रॉ की डेट निकली थी उस डेट पर ड्रॉ नहीं हुआ लोगोंने वेट किया कि पैसे शायद वापस मिल जाएंगे लेकिन जब नहीं आया तो हमारे पस कंप्लेंड हुई उस पर जब हमने इंडस्टिगेशन की तो पाया गया कि वेबसाइट फेक थी वेबसाइट अब बंद कर दी गई है और उसी पर आगे तेकिकात करते हुआ हमने तीनों को गिरफ्तार किया और रेकवरी किया दिल्ली इंसियार साइट फरीदाबाद में भी सुबह से ही मौसम में बदलाव देखने को मिला बता दे के चिलचलाती गर्मी और धूप के बाद सुबह से ही फरीदाबाद में आसमान में बादल छाए नजर आए और शाम होते होते बूदाबांदी भी शुरू हो गई चल रही हवाओं के चलते सर्दी का एक पर फिर एहसास होने लगा वह जब इस मौके पर लोगों से बात की गई तो उन्होंने कहा कि मार्च के महीने में इस तरह से मौसम का बदला और बूंदा बांदी होना ठीक नहीं है बले ही इस बूंदा बांदी से पॉल्यूशन तो क चल हो जाएं ऐसी बेहने लगें तब इना बढ़ा रहा है मेरा नविपन हो रहे हैं हमारा देश करशी परदान है इस मौसम में गरब मौसम ची है यह उसके लिए क्या ची गरम पीए ताकि दाना फूल जाए हम करते हैं कि मौसम ठीक है ठीक नहीं है हम दिस देश में रहे है पानी तो चाहिए लेकिन समय पानी आए तो ज्यादा अच्छा है यह थोड़ा सा प्राब्लम यह है कि फसले पक रही है और उसका थोड़ा सा वह प्रमात्मा तो इस परमात्मा घए जिजलती नहीं आएं और नुकसान जढ़ा क्योंकि ग्याहों की कटाई चल रही है तो बहुत ज्यादा नुकसान है मोसम खुसनमा तो हुआ है लोगों को थोड़ी खिरात तो मिल यह गर में से लेकिन नुक्सान बहुत जादा है साल भर आजमी महनत करता है किसान बाट देखता है इस वशल की और ये नुक्सान हो जाए तो वो खिसान बहुत जादा दूही है तो मैं यह कहूंगा कि बारिश को बंद करके और खुड़ा करम मुसम होजित से ग्याहों की फसल खराब ना हो खटाई चल रही है बिजली विभा के करमचारियों की चल रही हर्ताल के पी जिलादिकारी माला शिर्वास्तफ के निर्देश पर जिलाप्रशासन ने जनपत वासियों को निर्बाद विद्यूत आपूर्ती देने के लिए कमर कसी देर राजसिती मजिस्ट्रेट पलवी मिश्रा सदर अंकिता जैन के नरेतित में जिलाप्रशासन की टीम ने निर्वाद विद्यूत आपूर्ती सुनिश्चित कराया जाने के लिए विद्यूत आपूर्ती बाधित थी उसको तुरंट चालू भी करवाया जैन निग्रामीर शेत्रों के विद्यूत उपकेंद्रों का निर्वाद विद्यूत आपूर्ती सुनिश्चित कराने के भिनर्देश दिये है खबर लखनव से है जहाँ भारतिय सेना का अधिकारी बनकर लोगों से ठगी करने वाला एक शातिर अभ्युक्त को पुलस ने गिरफतार कर लिया है गिरफतार अभियुक्त का नाम मंकित चौधरी बताया जो आ रहा है तो वहीं वो सुल्तानपुर का रहने बाला भी बताया गया हमारे इस बुलिटन में फिलहाल के लिए इतना ही देश भर के तमाम बड़ी और ताजा तरीन खबरों के लिए आप देखते रहे हैं प्राइम टीवी